हेलो एवरीवन, ntpc में Assistantchemist Trainee की वैकेंसी निकली है और कई सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे हैं कि सर कैसे अप्लाई करना है। तो देखिए, अप्लाई के सेक्शन पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर एक वेब पेज ओपन होगा कैंडिडेट लॉगिन का, जहाँ पर यूज़र आईडी और ईमेल आईडी आपको एंटर करनी है। बट अगर आपने ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं किया है तो आपको न्यू यूज़र के सेक्शन पर जाना है। न्यू यूज़र रजिस्टर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म ओपन होगा। उस फॉर्म को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही ध्यान से केयरफुली फिल करना है और जहाँ पर भी आपको स्टार मार्क्स दिख रहा है वो फील्ड कंपलसरी है, वहाँ पर आपको ज़रूर एंट्री करना है। अब देखिए, सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है, मिडिल नेम कंपलसरी नहीं है, लास्ट नेम उसके बाद आपको एंटर करना है। फोर्थ जो है वहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी जो है वो एंटर करनी है। कैटेगरी के सेक्शन पर जब आप जाएंगे तो जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस जो भी आपकी कैटेगरी है वो आपको एंटर करनी है। उसके बाद आपको जेंडर के सेक्शन पर जाकर जेंडर एंटर करना है। एप्लीकेंट डेट ऑफ बर्थ, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो एंटर करनी है। ये आप ध्यान रखिएगा कि जो भी डिटेल यहाँ फिल कर रहे हैं वो करेक्ट डिटेल फिल करें। सब कैटेगरी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, अगर आप चाहें तो इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। फादर नेम, आपको अपना फादर नेम एंटर करना है। उसके बाद फादर का ऑक्यूपेशन, गवर्नमेंट जॉब है, प्राइवेट है, अनएम्प्लॉयड है, फार्मर हैं, जो भी कैटेगरी यहाँ पर अप्रोप्रिएट है वो आपको फिल करनी है। उसके बाद मदर का नेम आपको एंटर करना है और मदर का ऑक्यूपेशन एंटर करना है एंड then आपको एड्रेस अपना फिल करना है। ध्यान रखिएगा एड्रेस में मैक्सिमम 60 कैरेक्टर्स ही अलाउड है। उसके बाद आपको अपनी सिटी एंटर करनी है। सिटी एंटर करने के बाद जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो स्टेट आपको एंटर करना है और जिस सिटी में आप रहते हैं वहाँ का पिन कोड आपको एंटर करना है। उसके बाद आपको अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है, जिस भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हैं वो रिलीजन आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको जो ड्रॉप डाउन मेनू दिख रहा है उस ड्रॉप डाउन मेनू से आप अपना रिलीजन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद are you an ex serviceman, अगर आप कोई एक्स सर्विसमैन हैं तो यस, अगर नहीं है तो नो पर आपको क्लिक करना है। अगर जो भी यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे तो उन्हें यहाँ पर अपना सर्विस पीरियड कितने सालों का था वो यहाँ पर एंटर करना होगा। लेकिन अगर आप जो सिक्सटीन्थ नंबर की एंट्री है वहाँ पर नो एंटर कर रहे हैं तो आपको सेवनटीन्थ नंबर की एंट्री फिल करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर जो एटीन्थ नंबर की एंट्री है वहाँ पर देखेंगे, have you domiciled Kashmir division of J and K during the period one one nineteen eighty to thirty first of December nineteen eighty nine, तो ये केवल उन्हीं के लिए एप्लीकेबल है जो कि कश्मीर डिवीजन के डोमिसाइल हैं। तो नाइनटीन्थ एंट्री जो एटीन्थ में नो करेंगे उन्हें नाइनटीन्थ एंट्री को फिल करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो ट्वेंटीथ एंट्री है वहाँ पर आपको have you ever worked और करंटली वर्किंग इन ntpc, तो ये केवल उन्हीं के लिए हैं जो पहले ntpc में काम कर चुके हैं या करंटली ntpc में काम कर रहे हैं। तो जिसके लिए ट्वेंटी एंट्री में जो नो फिल करेंगे उनके लिए ट्वेंटी वन एंट्री में कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है।
If yes indicate your last posting, तो देखिए अगर ट्वेंटी एंट्री में आपने नो फिल किया है तो आपको ट्वेंटी सेकेंड एंट्री भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है। ये केवल उन्हीं के लिए हैं जो कि ntpc में पहले काम कर चुके हैं, अभी करंटली काम कर रहे हैं। ट्वेंटी थर्ड जो एंट्री है वहाँ पर है आर यू ए दिव्यांग, तो जो भी फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर यस क्लिक करेंगे और जो नहीं है वो नो पर क्लिक करेंगे। तो जो ट्वेंटी थर्ड एंट्री में यस पर क्लिक करेंगे उन्हें ट्वेंटी फोर्थ जो एंट्री है वहाँ पर अपनी जो भी कैटेगरी में दिव्यांग कैटेगरी में वो बिलोंग करते हैं वो उन्हें एंटर करना होगा। ट्वेंटी फिफ्थ एंट्री जो कि है मैरिटल स्टेटस को लेकर, तो जो भी आपका करंट मैरिटल स्टेटस है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद अगर आप मैरिड हैं तो आपको अपनी डेट ऑफ मैरिज एंटर करनी है। ट्वेंटी सेवन्थ एंट्री जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अपनी एक वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पर एंटर करना है और ईमेल आईडी आप ध्यान रखिएगा, एक वैलिड ईमेल आईडी एंटर करिएगा, क्योंकि आगे फर्दर कम्युनिकेशन या जब भी आप लॉगिन करेंगे तो वो ईमेल आईडी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। ट्वेंटी एट्थ एंट्री में आपको अपना मोबाइल नंबर, अपना करेक्ट मोबाइल नंबर आप एंटर करिएगा। अल्टरनेट मोबाइल नंबर अगर आप चाहें तो एंटर कर सकते हैं। फादर की डेट ऑफ बर्थ और मदर की डेट ऑफ बर्थ कंपलसरी नहीं है, लेकिन आप एंटर कर सकते हैं।
उसके बाद आपको सेव एंड रजिस्टर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड रजिस्टर पर क्लिक करोगे, आपकी यूज़र आईडी, जो ईमेल आईडी आपने एंटर किया है वहां पर आपको शेयर कर दी जाएगी। उसके बाद आप अपनी यूज़र आईडी और ईमेल आईडी की हेल्प से लॉगिन कर सकते हैं और ntpc की Assistantchemist Trainee की वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you for watching this video.